देश भर में एक सितंबर से नए ट्रैफिक नियम लागू हो चुके हैं, जिसके चलते चालान को लेकर कई खबरें सामने आ रही हैं। देश भर में कई लोगों को नए नियमों का उल्लंघन करने का भारी जुर्माना देना पड़ रहा है। हाल ही में अब गुजरात के सूरत शहर से ऐसी तस्वीरें सामने आई हैं, जिन्हें ट्रैफिक नियमों के प्रति जागरूकता कहा जाए या फिर नए ट्रैफिक नियमों का डर कहा जाए। दरअसल भगवान गणेश के पांडाल में लोग हेलमेट पहनकर आरती करते नजर आए। सूरत के वेसू इलाके में स्थित नंदनी में कई गणेश पांडालों की तरह ही भगवान गणेश की विदाई के लिए आरती का आयोजन किया गया। ज्यादातर लोग आरती में हेलमेट पहनकर पहुंचे थे। बप्पा की आरती करने पहुंची कुसुम कोठारी नाम की महिला ने कहा कि हेलमेट पहनकर भगवान गणेश की आरती करिए और इसके जरिए वो ये संदेश देना चाहती हैं कि हर किसी को हेलमेट पहनना चाहिए। उन्होंने कहा कि सरकार ने जो बदलाव किए हैं वो सुरक्षा के लिए ही है। वहीं गणेश पांडाल में हेलमेट पहनकर पहुंची रेखा गर्ग नाम की महिला का कहना है कि लोग हेलमेट का प्रयोग करें, समाज को जागरूक करना हमारा मकसद है, इसके लिए बप्पा से प्रार्थना करते हैं। हालांकि ट्रैफिक नियमों के पालन को लेकर सामाजिक संदेश देना और उस पर खुद भी अमल करना, दोनों बातों में काफ़ी फर्क है। दूसरी ओर कहा जा रहा है कि लोगों को चालान को लेकर मन में डर बैठ गया है, जो बप्पा को विदाई देने के लिए भी यातायात के नियम का पालन करते हुए हेलमेट पहनकर भगवान को विदाई देने पहुंचे हैं।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.